हेलो एब्रीवन कैसे हैं आप सभी लोग आई होग कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे सांदार और जबरदस देखे आगमें जो सिसन लेके आया हूँ ये सभी एक्जाम के लिए बहुत ही महत्पूर होने वाला है यूपी यसी सीसाइड दो हजार चौबिस में पूछे गए बेतरीन सवाल है और आगामी आप जितने भी एक्जाम देने वाले हैं यहां से हो सकता है कि सीधा सीधा सवाल आप लोगों के एक्जाम में पूछा जाए तो आपको मिस नहीं करना है पेन और कापी लेकर मेरे साथ तैयार हो जाएए एक बार कुश्चन को खुद से भी बनाने की कोसिस करिएगा तो चलिए सुरू करते हैं आज के सफर का सबसे पहला कुश्चन क्या कह रहा है आप लोगों के स्क्रीन पर आ चुका है कुश्चन कह रहा एक संख्या को गलती से चार से गुड़ा करने की संख्या को गलती से चार से गुड़ा करने को जाया यानि संख्या जो यन थी इसमें किस से गुड़ा कर दिया गया है चार से गुड़ा करने की बजाए उसने क्या किया संख्या यन में चार से भाग कर दिया आप कहेंगे हां बिल्कुल सर तो अब देखें यहां पे चार य यन में तो यही तो है तो इसका मतलब देखे यन से तो यन कैंसिल हो जाएगा आप कहेंगे हाँ बिलकुल सर इसको परसेंटेज में बनाना है तो इन्टू हंडेट कर देंगे एक बात का ध्यान देना है अगर यहाँ 15 की बजाए 16 होता तो 100% आता एक ही तो कम है इसका मतलब क ही न कहीं 100% के करीब आंसर आएगा यह सिंस आपको एक्जाम में लगाना है तो न यह आपसन होगा न यह आपसन होगा एक ही आपसन सही होगा आपसन नमबर डी यानि कितना हो जाएगा इसको भाग कर देंगे 93.75% ही इस कुर्शन का राइट आंसर होगा क्लियर हो गई बा कि टाइम वर का बड़ा बहतरीन सवाल पूछा गया है कि पूरुसों की एक निश्टि संख्या एक कारे को 6 के दिनों में पूरा कर सकती है जहां कि एक प्राकृतिक संख्या है पूरुसों की संख्या कितने प्रतिसत बढ़ाई जानी चाहिए ताकि कारे कहने का मतलब यह है तो देखे आप से क्या कह रहा है कि पूरुसों की संख्या कितनी बढ़ाई जानी चाहिए ताकि काम 6 दिन के मज़ा है 5 दिन में पूरा हो जाए कुश्चन का कहने का मतलब यह है तो देखे अगर मैं आप से टाइम की बात करता हूँ तो सबसे पहले देखे टाइम कितना लग रहा है 6 के टाइम लग रहा है उसके बात कह रहा है फिर कितना लग रहा है कितने पूरुसों को बढ़ाया जाए कि समय 5 के दिन में पूरा हो जाए देखे के से के कैंसिल हो जाएगा अगर देखे कार एफिक्स है तो time का opposite क्या हो जाएगा आप सभी लोगों का efficiency तो यानि छमता कितनी हो जाएगी 5 अनुपाते 6 हो जाएगा कि नहीं तो आप लोग कहेंगे हाँ बिल्कुल sir तो 5 से 6 कितना बढ़ाना पड़ा 1 कितने पे 5 पे into कितना कर देंगे 100 तो इसका मतलब कितना हो जाएगा यहां से 5 दूनी 10 यानि कितना हो जाएगा 20 यानि 20 परसेंट बढ़ाना पड़ेगा आप सब्सक्राइगा नंबर C क्या होगा इस question का right answer होगा clear हो गई बातें आप लोग कहेंगे हाँ बिल्कुल sir बातें समच चुके हैं बहुत ही आसान था इस बात का ध्यान देना चली आगे बढ़ेंगे अगले question की तरफ अगला question देखें ये भी बड़ा बेतरीन सवाल है पहले भी SSC ऐसा सवाल पूसता रहा है कि 30 की power 30 के मान में सून से पहले जो है सून के पहले सबसे दाहिना अंक कौन सा है तो यहीं आप से कह रहा है कि एगर देखें 30 की power 30 दिया है तो अगर सून से पहले जैसे मैं आप से कह दू कि एक संख्या दिया है 5, 6, 7, 8 उसके बाद 3, 0 सून से पहले इसका मतलब ये वाली संख्या आपसे पूचा गया है तो देखे 30 की power 30 को आप क्या लिख सकते हैं 3 की power 30 into 10 की power 30 लिख सकते हैं कि नहीं आप कहेंगे हाँ बिल्कुल सर लिख सकते हैं इसका मतलब यहां तक तो 0 आएगा मुझे इसमें पता करना है कि इसके just बात कौन सा अंक होगा तो आप देखे आपको पता होगा cyclicity किसी भी संख्या की जो cyclicity होती है वो कितना होती है किसी भी संख्या की जो cyclicity होती है वो हमेशा कितनी होती है चार यहीं होती है आप पढ़े होंगे जैसे मैं आपसे example की बात करता हूँ 3 की power 1 कर देंगे कितना आएगा 3 unit digit चार कर देंगे तो देखे कितना हो जाएगा आप सभी लोगों का तीन की पावर चार कर देंगे तो साथ रिक 21 यानि एक आएगा यही आएगा तीन की पावर पाँच कर देंगे तो देखे एक बुड़े संख्या की power हो जाती है यानि 3 की power 2 कर देंगे कितना हो जाएगा 9 यानि सबसे दाहिने इसके बाद तो यहाँ पे देखे लगातार 0 रहेगा इस बात का ध्यान देना यहाँ पे दिया है तो यानि 9 ही इस question का correct answer होगा option number D, option number D ही इस question का right answer होगा क्लियर हो गई बाते आप कहेंगे हाँ बिल्कुल सर बातें clear हो गई है चले आगे बढ़ेंगे अगले question की तरफ question number 4 यह भी reasoning का बड़ा बहतरीन सवाल है क्यूब से और मैं Q बराबर कितना दिया है 64 तो A बराबर कितना हो जाएगा किसका Q है आप कहेंगे 4 तो कि आवस्यक noon-thumb कटावती की संख्या पूछेएगा तो आवस्यक noon-thumb cutting बराबर यानि कटावती की संख्या का एक result आपको डारेक्ट याद रखना है 3 A-1 होता है क्या होता है 3 A-1 नून-thumb काटने की संख्या समान टुकडों में तो क्या होता है 3 A-1 इसी पर रख देंगे कितना हो जाएगा 3 4 में से 1 जाएगा 3 हो जाएगा 3 तरिक्का कितना हो जाएगा 9 9 इस question का correct answer होगा option number B option number B ही इस question का right answer हो जाएगा clear हो गई बाते आप कहेंगे हाँ बिलकुल सर इसी तरीके से करेंगे तो बहुत ही आसान होगा बहुत सारे लोग आप देखिए इसको practically भी कर सकते हो कि जैसे मैंने माल लिया कि एक घन बना लिया मैं आपको यहां पर दिखा भी दे रहा हूं लेकिन आपको इस तरीके से paper में करने की जरूरत नहीं है time waste करने की इस बात का द्यान देना clear है जैसे मैंने एक घन बनाया तीन चार यानि आप जब तीन कट लगाएंगे तो वो चार टुकड़ों में कटेगा आप कहेंगे हाँ बिल्कुल सर फिर इसी तरीके से यहां से आप तीन कट लगा दीजे एक दो और उसके बाद एक तीन तो इसका मतलब देखिए अगले तीन कट लगाने में फिर आपको चार टुकड़े करने पड़ेंगे इस बात का चार चार में डिवाइड होगा इसी तरीके से फिर तीन कट लगा दो एक दो तीन तो इसका मतलब देखिए तीन तीन छे तीन नो बराबर कितना हो गया चार बुड़े चार बुड़े चार बुड़े चार बुड़े चार बा है कि निउन्तम कटिंग बराबर क्या होता है थिरी ए माइनस का वन क्लियर है आप समझ गये होंगे चले आगे बढ़ेंगे अगले कुश्चन की तरफ कुश्चन नंबर फाइब ये भी बड़ा बेहतरीन सवाल है एक बार करने की कोशिस करिएगा मान लीजिए कि एक से एक द भावित मान की संख्या क्या होगी ये आप से पूछा गया है तो देखे आप से कह रहा है कि यक्स और वाई दो अंकों की संख्या है तो देखे जैसे यक्स प्लस ये वाई है आप कहेंगे हाँ बिल्कुल सर ये अधिक्तम दो अंकों की संख्या क्या आएगी तो आप और लुट बहुत गोर से समझे का इस सवाल में हुन सकता है, बहुत आरे बच्चे फसने वाले हैं, तो मैं आप से कहता हूं कि 2 अंकों की संख्या जैसे मैंने ले लिया 35, आप देखिए, इसको 11 बोलते हैं, इसको दहाई बोलते हैं, इसका मतलब ये 5 है, और इसका मतलब ये की संख्या मानता हूँ पलडता हूँ तो यह 10B और प्लस का कितना हो जाएगा A हो जाएगा कि नहीं आप कहेंगे हाँ बिल्कुल सर अगर इन दोनों को मैं add कर दू इन दोनों को मैं add कर दू तो देखे 10A में A जोड़ेंगे तो 11A यानि 11A कामन हो जाएगा A और 10B में 10B में B जोड़ेंगे तो 11B 11A कामन हो जाएगा तो यानि यहीं हो जाएगा X प्लस Y बराबर आपको कितना हो जाएगा 11A प्लस B इसी पर रख दो तो 11A प्लस B बराबर कितना हो जाएगा 99 हो जाएगा कि नहीं तो आप आप लोग कहेंगे हाँ बिल्कुल सर्व हो जाएगा तो 11 999 ए प्लस भी बराबर कितना हो जाएगा नाइन यहीं हो जाएगा आप कहेंगे हाँ बिल्कुल सर अब कितनी संख्या ले सकते हैं तो देखे एक जगा पर ले सकते हो तो यहां पर क्या ले लोगी आठ यहां पर दो जायेंगा 7,2,1,6,3,1,5,4 यह भी तो ले सकते हो तो आप कहेंगे हाँ बिल्कुल तो टूटल कितने मान पॉसिबल हो गए 4,4,8 आठ मान पॉसिबल होंगी, option number D, option number D ही क्या होगा, इस question का right answer होगा, clear हो गई बाते हैं, आप लोग समझ गें होंगे, चले आगे बढ़ेंगे अगले question की तरफ, ये सवाल मैंने इसलिए select किया है, क्योंकि आप लोगों के exam में ऐसा सवाल हमीशा देखने को मिलता है, आगे 99% chance रहता है कि exam में हमेशा clock से angle निकालने के लिए ही आता है, जब घड़ी 4,25 दिखाती है, तो minute की सुई, घंटे की सुई के बीच का कोण क्या होता है, लेकि जब कभी भी angle निकालना रहे, तो सीधा-सीधा एक आपको direct result याद रखना है, क्या होता है, 60 है, differences क्या होता है, 11 M by 2, होता है कि नहीं, आप कहेंगे हाँ, बिल्कुल सर, H का मतलब hour वाली सुई है, M का मतलब minute वाली सुई है, तो इसका मतलब देखे, H क्या है, hour की सुई है, M क्या है, minute की सुई है, तो इसी पर रख देंगे, 60 गुड़े कितना कर देंगे, 4, differences 11 into 25 by 2, हो ज 25 यानि 275, अब भटे कितना हो जाएगा, 2, 275 से 240 घटाओगे, कितना हो जाएगा, 35, अब 35 का आधा कर दोगे, कितना हो जाएगा, यहां से, साढ़े सतरा डिगरी, साढ़े सतरा डिगरी, इस कुश्चन का correct answer होगा, option number C, option number C ही, इस कुश्चन का right answer हो जाएगा, clear हो गई ब बड़ा बढ़िया सवाल है, कि 260 प्रिष्ट के पुश्चत को क्रमांकित करने में प्रयुक्त 5 की संख्या क्या है, देखिए, ऐसा सवाल मैं पहले भी करा चुका हूँ, आप लोग देखे होगे, जो बच्चे मुझसे कांटी ने उजुड़े हैं, उनको पता होगा, अब देखिए, मैं कई बार बता चुका हूँ, कि एक से लेकर 100 तक कोई भी संख्या है, वो कितनी बार आती है, तो आप कहेंगे, सर 20 बार आती है, जिन बच्चों को पता होगा, तो 20 बार आती है, तो इसका मतलब ये हुआ, कि अगर मैं एक से लेकर 300 तक की बात करता हूँ, कि जो है 5 कितनी बार आएगा, तो आप कहेंगे, सर 20 बार आएगा, टोटल कितनी बार आएगा, 60 बार, लेकिन आप से पूछा है 260 तक, तो 260 तक पूछा तो देखिए, 1295 में 5 आया होगा, 1285 में 5 आया होगा, 1275 में 5 आया होगा, 1265 में 5 आया होगा, तो ये 4 औ 5 आप क्या कर दे अगर जिन बच्चों को डाउट है कि 20 पार 5 कैसे आएगा तो मैं वह भी बता देता हूँ देखे एक पांच में पांच आएगा एक देखे फिर 15 में पांच आएगा एक देखे 25 में आएगा उसके बाद देखे 35 में आएगा फिर पंचानवे में आएगा तो देखे कितनी बार आ चुका एक दो तीन चार पांच छे चैघ कात आठ नव दस तस बार पांच आ चुका अब बहुत सारे बच्चों के दिमाग में आया होगा कि 75 में तो 255 यहां पर आया होगा एक दोदीखे फिर 50 से आप लिखेंगे तो 50 में आया होगा 51 में 52 में 53 में 54 में अब 55 में ले चुका हो तो नहीं लूगा 56 में 57 में 58 में 69 में तो देखें यहां पर कितने पांच आगाए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 यह आपको डारेक्ट याद रखना है इतना जाम ताम पेपर में करने की जरूरत नहीं है इस बात का ध्यान देना नहीं तो फिर समय बहुत जादा लगेगा हाला कि यह मैंने आपको समझा दिया कि कोई भी संख्या वो 20 बार हमेशा आती है बात समझ गये होगे चले आगे बढ़ेंगे अगले कुस्चन की तरफ कुस्चन नमबर 8 यह भी बहुत बहुत बेंतरीन सवाल है करने की पोसिस करिएगा एक घड़ी में सुबह 10 बजे से दो बाहर दो बजे एक ही दिन के बीच कितनी बार घंटे की सुई मिनट की सुई एक साथ आती है तो देखे कितनी बार आती है मतलब कितनी बार उबर लैपिंग होगा हम जानते हैं कि हर एक घंटे में दोनों सुई या एक बार अवस्य मिलते हैं एक बार अवस्य मिलती है तो आप कहेंगे हाँ बिल्कुल सर तो अगर मैं 10 बजे से 2 बजे तक की बात करता हूँ तो 10 से 2 की बात करता हूँ तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि 10 से 2 की बात करता हूँ तो कितने घंटे हो जाएंगे 10 से 11 12 एक 2 यानी 4 घंटे तो इसका मतलब इनका मिलन कितनी बार होना चाह आपके घंटे की सूई 12 पर है और दोनों चली होगी तो जब घंटे वाली आपकी यहाँ एक पर आ जाएगी तो मिनट 3 के सूई 12 पर तो 12 एक बीच में जो है इनका मिलन नहीं होता है यानि 12 सिए 1 के बीच में ओबरलैपिंग नहीं होती इस बात का ध्यान देना क्लियर है तो बारास एक के बीच में ओबरलाइपिंग नहीं होती तो इसका मतलब चार में से एक घटा दोगे कितना हो जाएगा तीन बार यानि तीन ही बार इनका मिलन हुआ रहा होगा आपसन नंबर ए इस कुश्चन का करिक्ट आंसर होगा चले आगे बढ़ेंगे अगले कुश्चन की तरफ कुश्चन नंबर नाईं यह भी बहुत बेहतरीन सवाल है एक बार करने की कोशिस करिएगा कि एक स्वाई और जिट ब्यक्तिगत रूप से एक काम को क्रमसा 6 घंटे 8 घंटे और 8 घंटे में पूरा कर सकते हैं हाला कि एक समय में प्रतेग घंटे में किवल एक ही ब्यक्ति काम कर सकता है और कोई भी लगातार 2 घंटे तक काम नहीं करेगा यानि question कहने का मतलब है एक व्यक्ति एक घंटे करेगा कोई दो घंटे लगातार काम नहीं करेगा सभी काम खत्म करने में लगे हैं काम खत्म करने में उन्हें नूनतम कितना समय लगेगा ये आप से पूछा गया है बड़ा बढ़िया सवाल है एक बार करने की कोशिस करिएग देखे X है Y है और कौन है Z है इसको देखे कितना समय लगेगा तो आप कहेंगे सर 6 घंटे इसको कितना लगेगा 8 घंटे और Z को भी कितना लगेगा 8 घंटे तो 6,8,8 का LCM लोगे कितना हो जाएगा तो आप कहेंगे सर 24 तो देखे 6,4,24 X देखे जो है 4 यूनिट काम करता ह की छम्ता हो जाती है इस बात का ध्यान देना 24-24 यानि Y एक दिन में थीन यूनिट काम करता है Z एक दिन में थीन यूनिट काम करता है अब समस्द सी नूनतम समयं कब लगेगा जन जिसकी छम्ता ज़ादा होगी वो ज़्यदा काम करेगा आप कहेंगे हाँ विल्कुल सर और देखे वाई और जिट की छमता सेम ही है तो कोई दिक्कत नहीं सबसे पहले यक्स को काम कराते हैं तो यक्स कितना काम करेगा चार वाई काम कितना करेगा तीन फिर यक्स काम कितना करेगा चार वाई को करा दो अब देखिए जिट को कराने की जरूरत नहीं है क्योंकि जिसकी चमता जादा वो जादा काम करेगा तभी नियुंतम समय लगेगा और कह रहा कि 2 घंटे लगातार कोई काम नहीं करेगा तो इस बात का ध्यान देना है तो देखिए यह x हो गया यह x हो गया वाई देखे 4, 3, 7, 4, 3, 7, 14 और 4, 3, 7 तो कितना हो जाएगा तो यहाँ पर देखे 14, 7 कितना हो गया 21, 3 काम और बचा है टोटल कितने दिन लग चुके हैं 3, 3, 6 दिन लग चुके हैं यानि यह समझ लेजी कि 6 घंटे लग चुके हैं अगले दिन देखे मुझे 3 ही काम करना है लेकिन एक्स कितना काम करता है 4 काम तो कितने समय में करेगा 3 बटे 4 घंटे में 3 बटे 4 घंटे में 3 काम करेगा तो इंटू क्या कर देजे 60, 60 कर देंगे तो 15, 4, 60 यानि 15, 3, 45 यानि 45 मिनट यहाँ पर लगेगा और टोटल 6 घंटे यहाँ पर तो इसका मतलब कितना हो जाएगा 6 घ गहंते 45 मिनन चे गहंते 45 मिनन इस question का correct answer होगा option no.C option No.C ही इस question का right answer होगा clear हो गई बातें आप लोग कहेंग Gulfल सर बातें clear हो चुके हैं tao चलिए आगे बढ़ेंगे अगले question की तरफ question no.10 को बनाने की कोशिस करियेगा है बहुत आसान question कहे रहा 222 की पावर प्लस 333 की पावर 222 इस डिविजिबल बाई फीच आप फालोइंग नंबर यानि यही आप से कह रहा किस से यह कटेगा अब देखे आपको यहां पे तीन संख्या दिख रही है दो दिख रहा है तीन है 37 देखे दो तीन 37 बहुत ही कमाल के नंबर है इस बात का ध्यान देना अ कितना हो जाएगा 111 अगर मैं इसको दो से मल्टीप्लाई और कर दूंगा तो इसका मतलब कितना हो जाएगा यहां से इंटू दो कर दोगे तो 222 आएगा कि नहीं आप कहेंगे हां बिल्कुल से मैं आपको यह सिखाना चाहरा है कि जिसे तीन अंकों की संख्या है तो यह त तीन अंकों की संख्या exact कब आएगी इसका मतलब यही है कि तीन गुड़े 37 और गुड़े ए कर देंगे जैसे मैं एक एक जामपल और लेता हूँ कम समझ में आया होगा जैसे 444 इसका मतलब यही हो जाएगा तीन गुड़े 37 और गुड़े कितना करना पड़ेगा चार यही तो मैंने लिखा यानि इसी संख्या से multiply करेंगे एक बात का ध्यान देना यहाँ पर यह इबेन नंबर है और यहाँ पर यह आड़ नंबर है अगर मैं इबेन नंबर में आड़ नंबर एड़ कर दू तो हमेशा क्या आता है आड़ नंबर यही आएगा आप कहेंगे हाँ ब option number B यह 3 और 37 से कटेगा लेकि किस से नहीं कटेगा दो से नहीं कटेगा क्योंकि दोनों को जब add करोगी तो odd number मिलेगा क्या मिलेगा odd number मिलेगा इस बात का ध्यान देना तो 3 गुड़े 37 करते हैं तो 111 आएगा और किसी भी संक्या से multiply करेंगे तो डारेक्ट exact number मिल जाएगी बात समझ गए आप कहेंगे हां बिल्कुल सरपाते क्लियर हो चुकी हैं तो चले आगे बढ़ेंगे अगले question की तरफ question number 11 यह भी सवाल बहुत पेंतरीन है सबसे आसान सवाल है सहद में कितना प्रतिसत पानी मिलाया जाना चाहिए ताकि मिस्रण को सहद के लागत मूल पर बेज कर 20 प्रतिसत का लाग प्राप्त किया जा सके तो देखे जिसे मान लीजे आपने सहद जो है पेड़ से तोड़ कर लाया या कहीं भी लगा रहता है तो जिसे मान लीजे कि आपने पेड़ सहद आप लेके आए तो इसका मतलब सहद लेके आए और आपने कहा कि मैंने जितने में खरीद के लाया या जितने में लाया हूं तने में ही दे रहा हूं लागत मोले पर ही बेच रहा हूं तो इसका मतलब कहीं न कहीं तो बेच कर फिर भी वो 20% का लाब कमा रहा है तो इसका मतलब जब 20% का लाब कमा रहा है तो पानी कितना मिलाना पड़ेगा तो आप कहेंगे सर 20 यही है तो 20 मिलाना पड़ेगा यानि 20% ही क्या होगा इस question का correct answer होगा बात की गहराई को आप लोग समझ रहे होंगे कि यानि वो क्या करेगा जो पानी मिलाएगा वो 20% ही क्योंकि आपने मालीजी कि 100 में खरीद के लाए 100 में ही बेचा लेकिन दुकानदार आपको क्या कर रहा है बेवकूप बना रहा तो इसका मतलब वो क्या करेगा वो 20% का पानी मिलाएगा तभी लागत मूले पर बेचेगा तो उसको 20% का फायदा होगा इस बात का ध्यान देना आप सा नमबर यह ही क्या होगा इस question का correct answer होगा clear हो गई बात हैं आप लोग समझ गये होंगे चले आगे बढ़ेंगे अगले question की तरफ question number 12 इस question को करने की कोशिस करिएगा question कर रहा एक कैन में यक्स में 399 लीटर पेट्रोल है और एक कैन वाई में कह रहा आप सभी लोगों से 532 लीटर डीजल है यही है उन्हें सामान आकार की बोतलों में बंद किया जाना चाहिए यानि जो सामान आकार की बोतल है उसमें बंद किया जाना चाहिए ताकि पूरा पेट्रोल और डीजल अलग अलग बोतल बंद हो यानि एकदम जो है exact होना चाहिए और जो है अलग अलग बोतल में बंद हो लीटर के संदर में बोतल की छमता एक पुरांक नंबर होना तो कितने अलग अलग बूतल आकार संभव हैं यह आप से पूछा कि यानि कितने कि क्वांटिटी लेंगे इग्जैक्ट जो है पेट्रोल और डीजल आ जाए और बचेना इस बात का ध्यान देना तो इसका मतलब सीधा सीधा इसका सीधा निकाल लो बहुत बहुत बहुतरीन सवाल है देखे 532 से 399 में गटा दो 12 में से 9-3 12 में से 9-3 यानि कितना हो जाएगा 133 133 लीटर का एक आप माप ले सकता है ये भी कट जाएगा ये भी कट जाएगा आप कहेंगे हाँ बिल्कुल सर अब देखे 19-133 होता है इस बात का ध्यान देना तो 19-133 होता है तो एक आप 19-19 लीटर का लेंगे तो भी यहाँ पर देखे यह सब कड़ जाएगा और एक साथ लीटर का लेंगे तो भी कड़ जाएगा तो एक 133 लीटर का भी ले सकते हो 19 लीटर का भी 7 लीटर का और एक आप एक लीटर का भी तो ले सकते हो वो एक एक लिटर का लेग लोगे तो भी एक्जेक्टिव बोतल में बंद हो जाएगा तो कितने मान पासिबल हो गए एक दो तीन चार चार मान संभव हैं इस बात का ध्यान देना आप सा नंबर भी इस question का correct answer हो clear हो गई बातें आप कहेंगे हाँ बिल्कुल sir बातें clear हो गई हैं आगे बढ़ेंगे अगले question की तरफ question number 13 ये भी सवाल बहुत बहतरीना और सांदार है एक बार करने की कोशिस करिएगा एक जनवरी 2030 को एक ब्यक्ति ने एक रूपए बचाए दो जनवरी 2030 को उसने पिछले दिन की तुलना में दो रूपए अधिक बचाए इत्याद यही आपका system चल रहा है तो किस तारीक के अंत में उसकी कुल बचत एक पूर्ण वर्ग और साथ ही एक पूर्ण घन थी यही आपसे कह रहा है देखें उसने एक जनवरी को एक बचाए उसके अगले दिन दो रूपए इस्टा बचाए तो यानि कितना बचाए तीन फिर उसके अगले दिन दो और इस्टा बचाए तो पांच तो अब इसकी को मुझे ले जाना है यानि एक परफेक्ट स्क्वाइर या क्यूब हो तो एक बात का ध्यान देना जैसे मैं एक की पावर 6 करता हूँ कोई भी संख्या उसका पावर 6 करोगे तो हमेशा घन और क्यूब एक साथ मिलता है ये भी कॉंसेट याद रखने जिसे एक है एक स्क्वाइर भी है क्यूब भी है अगर मैं 2 की पावर 6 करता हूँ तो कितना हो जाएगा आप सभी लोगों का यहाँ पे 64 यह हो जाएगा दि कोई भी संख्या उसकी पावर क्यूब करते है तो परफेक्ट स्क्वाइर और क्यूब दोनों मिल जाता है तो इसका मतलब मुझे कहां तक ले जाना है 64 लाना है 64 इसका मतलब ये परफेक्ट स्क्वाइर भी है क्यों भी है यही आप से कह रहा है तो 1 3 5 5 में दिखिए 2 जोड देंगे कितना हो जाएगा 11 11 12 12 जोड दोगे कितना हो जाएगा 13 13 आघर 64 आ जाएगे तो आपकी डीट फिक्स हो जाएगी देखे 3 4 5 4 9 7 12 9 25 25 11 जोड देंगे 36 36 में 36 18 जोड देंगे 36 में 28 जोड़ देंगे, 8, 6, 14, 4, 64 आ गया तो इसका मतलब देखे, 64 इसको ऐड़ कर दिये तो आ गया इसका मतलब देखे, 1 तारिक, 2 तारिक, 3 तारिक, 4 तारिक, 5, 6, 7, 8 यानि 8 जन्वरी इस question का correct answer होगा यानि 8 जन्वरी तक इसकी कुल बचत एक पूर्ण वर्ग और घन एक साथ हो जाएगी clear हो गई बात है, आप कहेंगे हाँ बिलकुल सर बात है clear हो चुकी है चले, आगे बढ़ेंगे अगले question की तरफ अगला question क्या कह रहा, question number 14 question number 14 कह रहा है, ये भी percentage का सवाल है बहुत बेतरीन है, P का बेतन Q के बेतन से 20% कम है देखे question कह रहा है, जो P का बेतन है Q के बेतन से 20% कम है तो देखे 20% को fraction बदल दो, 20% का मतलब 1 बटे 5 यही होता है, तो यही कह रहा, P का बेतन Q के बेतन से 20% कम है तो इसका मतलब यह 5 रहा होगा तो यह कितना रहा होगा 4 यही है P का बेतन Q के बेतन से 20% कम है उसके बाद कह रहा है यहां पे जो की R के बेतन से R के बेतन से कौन कम है, क्यों, 20% कम है, तो इसका मतलब ये 5 हो जाएगा, ति ये क्या हो जाएगा, 4, देखे, जो यहाँ पे संख्यार है, यहाँ बढ़ा दो, तो इसका मतलब देखे, 4, 4, 16, 5, 4, 20, 25, आप से कहरा, जो R का बेतन है, P के बेतन से कितने प्रजिसत अधीक है, तो देखे, कितना जादा है, 9 जादा है, कितने पे जादा है, 16 पे इंटू 100 करने, देखे, 4 से काटेंगे, तो 4, 4, 16, ये कितना हो जाएगा, 25, 25, 25, बटे 4, चार से भाग कर दोगे, देखे, कितनी बार चला जाएगा, 45, 25, 25 हो गया, 4, 24, यानि 56, 25, 56, 25, परसेंट इस कु ज़रूरत नहीं है, जारेक्ट आप आपसन पर आपकी नजर जानी चाहिए, आपसन नंबर B ही क्या होगा, इस कुशन का राइट आंसर हो जाएगा, क्लियर हो गई बातें, आप लोग समझ गए होंगे, चले आगे बढ़ेंगे, अगले कुशन की तरफ, कुशन नंबर क्य क्या हो जाएगा, 5 प्लस 2 की पावर 27, लिख सकते हैं कि नहीं, आप कहेंगे, हाँ बिल्कुल सर, तो यहां पर देखे, 2 की पावर कितना हो जाएगा, 25 और प्लस 2 की पावर कितना हो जाएगा, 27, अगर मैं यहां से 2 की पावर 25 कामन कर लू, तो कितना बचेगा, 1 और प्लस तो देखे यहाँ पे दो दिख रहा है यह 5 अगर मैं 2-5 लेता हूं तो कितना हो जाएगा 10 यानि 10 से इजैक्ट कटेगा ना 3 से कटेगा ना 7 से कटेगा ना 11 से आपसर नमबर D ही क्या होगा इस कुश्चन का राइट आंसर होगा क्लियर हो गई बातें आप लोग समझ गये होंगे चली आगे बढ़ेंगे अगले कोश्चन की तरफ कोश्चन नमबर 16 ये भी सवाल बढ़ा बढ़निया है एक बार करने की कोशिस करिएगा एक परिच्छा में केरा 80% छात्र अंग्रेजी में उत्तिर्ड हुए 70% छात्र हिंदी में उत्तिर्ड हुए और 15 परिच्छत दोनों विश्यों में असफल रहे केवल एक विश्य में अनुतिर्ड छात्रों का प्रतिसत क्या है तो देखे सबसे पहले आप लोग ऐसा सवाल आया तो सीधा सीधा डायाग्राम बना लिया करिए वाप से कह रहा 80% छात्र अ ऐसे है जो आप से कह रहा है कि हिंदी में ये हिंदी हैं हिंदी में क्या हुए हैं उत्तिर्ड हुए हैं और 80% इंग्लिजिस में पास हैं अगर 80% एंग्रेजी में पास हैं तो फेल कितने है तो आप कहंगे 10% यहीं है अगर मैं केवल अंग्रेजी में फेल की बात करता हूं तो 15 फेल में आ चुके हैं तो केवल इंगलिस में कितने फेल हैं 5% अगर 70% हिंदी में पास हैं तो फेल कितने होंगे तो आप कहेंगे 30% मैं केवल हिंदी में फेल की बात करता हूं सौरी तो इसका मतलब कितना हो जाएगा 15 केवल 10707 dolls का प्रतिसत कितना है तो पांच यह औरभ पदरा ही तो 15 5 कितना फोजाएगा बीस इयानि 20 फर्संट छाट्रों ऐसे हैं जो केवल किसमें जो है किवल एक विसाय में फेल है आपसा नंबर भी इस question का right answer होगा clear हो गई बाते हैं आप लोग समझ गये होंगे आज की सफर का आखरी question आपसे क्या कहे रहा है और ऐसा question भी मैं पहले भी करा जोगा हूँ question कहे रहा है गुड़न फल एक की power 2 into 2 की power 4 into 3 की power 6 into 4 की power 8 डाट डाट 25 की power 50 में प्रताग प्राप्त पुरांग के अंत में क्रमागा सूनने कितने हैं तो एक बार करने की खुशक पूसिस करेंगे की कैसे करेंगे देखे चार के बाद आप क्या आएगगा यहां पर 5 देखे 5 की power कितना हो जाएग आपका दस यहीं हो जाएगा आप कहेंगगे हां बिलकुल सर 5 के बाद देखे 6 आएगा 6 की पावर 12 इंटू यहीं तो आएगा देखे 6 की पावर 12 आएगा 6 की पावर 12 के बाद 7 की पावर 14 17 की पावर 14 के बाद 8 की पावर कितना हो जाएगा 16 8 की 16 के बाद 9 की पावर 18 फिर 10 की पावर कितना हो जाएगी यहां से 10 की पावर कितना हो जाएगा 20 यानि देखे 5 की पावर कितना हो जाएगा 10 यहां 10 की पावर कितना हो जाएगी 20 यही आएगा आप कहेंगे हाँ बिलकुल सर ऐसे ही 15 की पावर कितना हो जाएगी आप सभी लोगों का तो आपके देखे 10 की पावर 20 15 की पावर कितना हो जाएगा 30 और कितना हो जाएगा 15 के बाद 20 20 की पावर कितना हो जाएगा 40 यह हो जाएगा आप कहेंगे हाँ बिलकुल सर 15 के बाद 20 और उसके बाद कि यहां पचीस की पावर 50 आप कहेंगे हाँ बिलकुल सर यही है तो इसका मतलब अब ध्यान समझेगा जैसे आपको जीरो चाहिए अंद में तो जीरो कहां से आता है कि ज्जादा बार बार निकालनी की जरूरत नहीं हैं जैसे मैं एक ऍकजाम्पल की बात करता हूं कि जैसे मैंने ले लिए थाइड़ कि पावर फोर। यहीं है मैं सुन्दों की संख्या बताइए तो आप कैसे करेंगे तो देखें पाँच तीन बार आया दो की पावर चार आ गया यह एक छोटा से एकजाम पर लेते हैं जैसे मैंने ले लिया पचीस इंटू आट तो पचीस अठे कितना हो जाएगा तो आप सभी लोग कहेंगे सर पचीस अठे कितना हो जाएगा तो आट पंचे चालिस चालिस की जीरो चार आट दोनी सोला चार बीस पर चीस अठे दो सो तो देखे यहां पाँच कितनी बार आया है दो बार आया है और दो कितनी बार आया है तीन बार आया है तो इसका मतलब कही ने कहीं जो संख्या कम बार आई है तो सबसे कम 0 वही पे आया है तो इसका मतलब देखे 5 की power 10 का मतलब देखे 5 कितनी बार आया है यहाँ पे 10 बर अब 5 दूनी 10 होता है तो यहाँ पे 5 कितनी बार आया है 20 बर यहाँ 5 कितनी बार आया है तो आप कहेंगे sir 30 बर यहाँ 5 कितनी बार आया है तो आप 5 ओके 20 होता है तो 5 कितनी बार आया है 40 बार यहाँ पर 5 कितनी बार आया है तो देखे 25 को आप 5 की पावर 2 की पावर 50 लिख सकते हैं तो इसका मतलब 50 दोने कितना हो जाएगा 100 बार तो यानि यहां पर total add कर देंगे कितना हो जाएगा, 100 में 40 जोड़ोगे, 140, 140 में 30 जोड़ोगे, कितना हो जाएगा, 170, 20, 90, 10, 100, यानि total कितना हो जाएगा, 200, 140, 140, 140 में 30, 170, 20, 190, 10, 200, इस बात का ध्यान देना, थोड़ा सा मैंने 100 बोल दिया, कोई दिक्कत नहीं है, total 200 आयेग आप कहेंगे हाँ, बिल्कुल सर बातें clear हो गई हैं, समझ चुके हैं, तो चलिए, session कैसा लगा, comment box में comment करके जरूर बताईएगा, बाकी मैं आप लोगों के लिए topic why चीजें लेके आ रहा हूँ, किस topic में दिक्कत है, अगर आप comment में comment करके बताते हैं, तो मैं भी उस पे भ बनाता हूँ, तो चलिए, आज के लिए तना ही, thank you all the best.